हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अमारे इस चैनल पे जहां हम देते हैं पुराने सिक्के और नोड्स के बारे में सची जानकारी दोस्तो आज हम आपको अपने इस वीडियो में 50 पैसे के इंदरा गाधी कॉइन के बारे में बताएंगे बताएंगे उसकी वैलू क्या होती है और कौन से कंडिशन में ज्यादा वैलू पे सेल होता है दोस्तो चले शुरू करते हैं अपना वीडियो दोस्तो आपको यह जो वीडियो में कॉइन्स दिखाई दे रहे हैं हमारे कलेक्शन के कोईन है यह हमने जब खरीदे तो यूएंसी कंडिशन में इन कोईन्स को खरीदा था आज से डेट साल पहले लेकिन हमने इसको खुले बॉक्स में रख दिया और कुछ और कोईन्स थे हमारे पास जिसनके साथ रख दिया इसकी वासे रगड़ की वैसे इ बहुत ही अच्छी कंडिशन में है कोईन दोश्तों इस कोईन के रख बात करते हैं सरसे पहले इसके के मिणेNew की बात करते हैं इसकी बनाया गया था year 1985 में बनाता है, यानि इसकी जो mintage होई थी 1985 में होई थी और coin का जो metal होता है, जो metal देख रहे हैं चुल कोईं का जो metal होता है copper निकल होता है और coin के weight की बात कीज़े, तो coin का जो weight होता है एप्रॉक्स इस कोईन का जो वेट होता है एप्रॉक्स फाइफ ग्राम्स तक होता है यह तो रही इस coin की specification है यह जो coin की specification है क्योंकि लेकिन specification से ज्यादा किसी को खास कोई मतलब होता नहीं कि आप मैंसे किसी के पास coin आता तो सबसे main चीज़ आती है कि उस coin की value क्या होगी और उसे sell कहा करें दोस्तों क्योंकि अगर सबके पास यसे बहुत से लोग हैं जिनके पास पूराने सिक्क्या और नोट्स आते रहते हैं तो जिनको collection करने का शौक नहीं रहता है वह सोचते हैं कि हम यह सिक्क्य तुरंत बेज दे और इसके अच्छे जो दाम हैं मिल सके यूट्यूब पे बहु में सुचे हमारे पास भ् y womb Ama कराशे क्या पास क्या थै लेकिन फिलाल अभी अभी हमें जो मिल पाए हैं सिर्फ इतने मिले हैं यह कॉइन अप्रोक्स 25 के आस पास हैं दोस्तों बात यह है कि बहुत से लोगों में मैसेज करते हैं अपने अपने ओफर देते हैं अपने अपने कॉइंस का कि सर अमाहे कॉइंस को आप 20,000 मिले लीजे या 2000,500 मिले लीजे उनको लगता है कि जो 50 पे सिख्कें इंद्रा दोस्तों होता क्या है कि आप मेंच से जाते हैं सबसे जो मेंच से होती है इसकी वैलू क्या होती है इसकी वैलू आज की डेट में अगर आप यूजड कंडिशन में इस कॉइन को खरीते हैं रनिंग कंडिशन है यूजड कंडिशन में इस कॉइन की वैलू 5 रुपे से लेक थोड़ा कमे भी मिल सकता है यही कोई आपके पास UNC कंडिशन में है तो इसकी वैलू हो जाती है 15 रुपए से लेकर 25 रुपए के बीच में अब depends करता है seller और बायर के बीच में हो सकता है कई बार बायर जो होता है बार बारगें कर लेता है या बहुत जादा हमने 2,5 साल पहले जो coins खरी देते हैं यह जो हमने UNC condition में खरी देते हैं 13 रुपय पर पीस पर खरीदाता है यह हमने लेकिन आप देख सकते हैं condition तो बहुत अच्छी है लेकिन जो shine और luster होता है coin का coin अगर नया होता है तो वह चीज नहीं रहा गया क्योंकि यह हमने और भी सिक्को के साथ mix करके box में रख दिया था जिसकी वैसे रगड की वैसे आपस में वह रगड हुई और उसकी वैसे इनका shine और लस्चर है जा चुका है वहां पर आप आईए हमें contact करें आपको जरूर आपके जो coin की genuine value बताएंगे क्योंकि बहुत से लोग है जो coins लेके घूमते रहते हैं लेकिन उनको coin की genuine value वह नहीं पता चल पाती है तो आप हमें contact कर सकते हैं हम आपके coin की genuine value जो होगी बताने कोशिश करेंगे दोस्तों बहुत सी लोग हमें world currencies यानि यह बाहर की currencies की फोटो भेजते हैं और कहते हैं सब इसके बारे में बताएं दोस्तों आपको बता दें कि हमारा जो topic मेन वह Republic India है Republic India और coins coins और notes के बारे में mainly video बनाते हैं और world currencies पे बहुत कम वीडियो जो कि हमारी collection में हो जिन coin के बारे में अच्छे से पता हो उनहीं coins के ओपर हम video बनाते हैं या जिनके बारे में कोई rumors हो या कोई F.Y.F.L.I. जा रही हो उनहीं coins के ओपर हम video बनाते हैं world currencies में फिलाल अगर इस coin के जानना हो या कोई और चीज बतानी हो या पूछना हो या हमने वीडियो में कोई कमी की हो या कोई गलती हो गया हमसे वह साली चीज़े बतानी हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं तो आज की वीडियो में इतना ही अगर आप हमारे चैनल पे नए हमारे वीडियो पहली बार द साथ दोस्तों अब मिलते हैं अगली वीडियो में थैंक्यू फ्रेंड्स